Hello friends, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं white sauce pasta की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सबसे पहले हम पास्ता बॉईल करेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर एक लीटर पानी लिया है। इसमें हम ऐड कर देंगे एक टीस्पून नमक, साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टेबलस्पून तेल और हाई फ्लेम पर इस पानी को अच्छे से बॉईल कर लेंगे। पानी जब अच्छी तरह बॉईल हो जाएगा तब हम इसमें ऐड कर देंगे पास्ता। पास्ता की क्वांटिटी 200 ग्राम है। इसे एक बार चला लेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम पास्ता को 10 मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पर पास्ता को बॉईल होते हुए 10 मिनट हो चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। ये देखिए, पास्ता जो है वो 80% तक बॉईल हो चुके हैं। अब हम इनको तुरंत इस पानी में से निकाल लेंगे। पास्ता को पानी में से निकालने के लिए आप छन्नी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं या फिर इस तरह झारा की मदद से आप इसे गर्म पानी में से निकाल लें। अब हमने एक पैन में एक टेबलस्पून तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। इस तेल में हम ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन और लहसुन को हम तेल में तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए। देखिए, इस तरह से जब लहसुन का कलर गोल्डन होने लगेगा तब हम इसमें ऐड कर देंगे दो मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे दो मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे एक बारीक कटी हुई गाजर। देखिए, आप इसमें अपनी पसंद के हिसाब से और भी वेजिस ऐड कर सकते हैं। अब हमें तेल में इन वेजिस को हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए अच्छे से फ्राई कर लेना है। एक मिनट तक हाई फ्लेम पर तेल में फ्राई करने के बाद हम इसमें हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। साथ ही में ऐड करेंगे हाफ टी स्पून नमक। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लगातार चलाते हुए इसे हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए और फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से लगातार चलाते हुए हमने हाई फ्लेम पर सारे वेजिस को तेल में अच्छे से फ्राई कर लिया। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और पास्ता के लिए सॉस की तैयारी कर लेंगे।
पास्ता का सॉस बनाने के लिए हमने पैन में तीन टेबलस्पून Butter लिया है। इस Butter को हम पहले अच्छे से मेल्ट होने देंगे। Butter जब मेल्ट हो जाएगा तब हम इसमें ऐड कर देंगे तीन टेबलस्पून मैदा। और मैदे को हम Butter में लगातार चलाते हुए तब तक भूनेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर हमने लगातार चलाते हुए Butter में मैदे को दो मिनट तक अच्छे से भून लिया। अब देख सकते हैं कि इसका कलर थोड़ा चेंज होने लगा है। इस स्टेज पर हम इसमें एक कप यानी कि 200 सौ दूध ऐड कर देंगे। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रह जाए। और मीडियम फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। आप देख सकते हैं कि दूध ऐड करने के साथ ही मैदे ने सारा दूध एब्जॉर्ब कर लिया। इस स्टेज पर हम इसमें एक कप यानी कि 200 सौ दूध और ऐड करेंगे। लगातार हमें इसे चलाते रहना है। देखिए, अभी हमें इसमें दूध ऐड किए हुए सिर्फ एक मिनट ही हुई है। अब हम इसमें बाकी का बचा हुआ दूध ऐड कर देंगे। यानी कि इस सॉस को बनाने में हमने आधा लीटर दूध का इस्तेमाल किया और दूध को हमने तीन पार्ट में डिवाइड करके इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ऐड किया है। सारा दूध ऐड करने के बाद हम इसे लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर सिर्फ दो मिनट के लिए पकाएंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून चिली फ्लेक्स और ऐड करेंगे पौना चम्मच यानी कि थ्री फोर्थ टीस्पून नमक और एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर। इस स्टेज पर हम नमक ध्यान से ऐड करेंगे क्योंकि पास्ता को बॉईल करते वक्त और वेजिस को फ्राई करते वक्त हमने इसमें ऑलरेडी नमक ऐड किया हुआ है। और ऐड कर देंगे एक टीस्पून ओरेगेनो। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारे स्पाइसेस को हमने इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसमें ऐड कर देंगे फ्राई किए हुए वेजिस। मिक्स कर लेंगे और इन वेजिस को हम पास्ता के सॉस के साथ दो मिनट तक लो फ्लेम पर पकाएंगे। अब ऐड कर देंगे बॉईल किए हुए पास्ता।
और हमने जिस पानी में पास्ता को बॉईल किया है, उसमें से हम चार टेबलस्पून जितना पानी इस स्टेज पर इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, आप यहाँ पर चार टेबलस्पून नॉर्मल पानी भी ऐड कर सकते हैं। पास्ता ऐड करने के बाद हमें इसे लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए और पकाना है। देखिए कितना क्रीमी और डिलीशियस हमारा वाइट सॉस पास्ता बनकर तैयार है। इसे हम डिश आउट कर लेंगे। पास्ता को सर्व करते वक्त हम इस पर थोड़ी सी चीज़ ग्रेट कर लेंगे। देखिए, वाइट सॉस पास्ता में चीज़ बिल्कुल ऑप्शनल है। चीज़ के बगैर भी ये पास्ता बहुत टेस्टी लगता है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।